एक तरफ तेज रफ्तार से बढ़ रहे corona पॉजिटिव मरीजों के आंकड़े काबू में करने के उद्देश्य से सोमवार को यवतमाल जिले के पालक मंत्री द्वारा बुलाई गई बैठक में जनप्रतिनिधियों की उपस्थिति में जिला प्रशासन को जिले में सख्ती बरतने की हिदायत दी गई। वहीं दूसरी तरफ दिग्रस शहर में बढ़ते corona मरीजों के मामलों को देखते हुए यहां corona रैपिड एक्शन टेस्ट की सुविधा हाल ही में शुरू की गई है, जिस पर खुशी जाहिर करते हुए विभिन्न इलाकों के नागरिकों ने अपनी समस्याओं पर भी स्थानीय प्रशासन का ध्यान आकर्षित किया है। यवतमाल जिले में corona का कहर आए दिन गहराता जा रहा है। सोमवार को जिले भर के corona एक्टिव मरीजों की कुल संख्या एक सौ तिरपन पर पहुंच गई है, जिसमें दिग्रस शहर की बात करें तो सोमवार को चार नए मामलों के साथ तहसील में corona मरीजों का आंकड़ा छप्पन हो गया है। यही वजह है कि सोमवार को यवतमाल के नियोजन सभागृह में जिला पालक मंत्री संजय राठौड़ द्वारा बुलाई गई बैठक में जनप्रतिनिधियों सहित जिलाधिकारी M D Singh, government medical college और अस्पताल के dean doctor R P Singh तथा अन्य आला अधिकारियों की उपस्थिति में जिला प्रशासन को बढ़ते corona प्रादुर्भाव और साथ ही नागरिकों द्वारा नियमों के उल्लंघन को रोकने के लिए सख्ती बरतने के संदर्भ में हिदायत दी गई है। बहरहाल इधर दिग्रस तहसील भी corona संक्रमण की चपेट में होने से corona पॉजिटिव मरीजों के आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं। ऐसे में बीते रविवार से कोविड केयर में corona रैपिड एक्शन टेस्ट की सुविधा शुरू की गई है। इस संदर्भ में कोविड केयर सेंटर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने जानकारी दी है।
होगा जैसे एक रैपिड एंटीजन कोविड नाइन्टीन test आ गई, उसमें अपन जो रिजल्ट है वो तीस मिनट के अंदर अपन रिजल्ट दे सकते हैं। रिजल्ट तीस तीस मिनट में आ जाएगा, लेकिन उसमें जैसा प्रोसेस रहती है, जैसा नाम फिलअप करना, उनके एज, कॉन्टैक्ट्स जो रहता, उसके बाद पूरा फैमिली से थोड़ा सा रिलेटेड जो रहता, हमारी जो यानी माहिती रहती, उसके लिए आधा घंटा लगेगा और टेस्ट के लिए आधा घंटा लगेगा और और रिजल्ट आने के बाद में जो पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा वो हिसाब से अपन जो कार्रवाई, वैसे करीबन ढाई तीन तीन घंटे में सभी यानी प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है। तो लोगों के लिए अच्छा यानी डरने वाली बात भी नहीं है कि कृपया करके जल्दी से जैसा ये टेस्ट अपन ने किया तो लोगों को भी जैसा राहत मिल जाएंगी। और ये ऐसा कुछ जो पहले लोग जैसा डरते थे कि कोविड सेंटर में जाना पड़ता, ऐसा करना, लेकिन वहाँ पे भी सुविधा अच्छी है। आप जो लोगों को पूछ सकते हैं, आप जितने भी लोग अभी कोविड सेंटर में आके गए, आप उनको कांटेक्ट कीजिए। वहाँ पे हमने इतनी बेहतरीन उन्होंने उनका ख्याल रखा और उनको सुविधा दिए हुए। आप किसी भी सकते हैं, ऐसा जितने भी लोग अभी तक आए हुए आप किसी को भी पूछ सकते हैं और उनके हमने रिकॉर्ड भी हमारे पास में है, उन्हें हम हमको इतने अच्छे अभिप्राय दिए।
इस सुविधा पर स्थानीय नागरिकों ने खुशी जाहिर करते हुए स्थानीय प्रशासन को धन्यवाद देते हुए लोगों से सतर्क रहने और नियमों का पालन करने का आग्रह किया है।
अच्छी बात है, जो corona की जो टेस्ट यहाँ चालू हो गई है, उसके लिए सरकार का हम धन्यवाद देते हैं। और जो दिग्रस में चालू हो गई है उसके लिए जो पहले यवतमाल जाना पड़ता था, अब वो अपने दिग्रस में टेस्ट हो रही, इसके लिए बहुत बहुत अच्छी बात है।
बहुत बहुत धन्यवाद। corona से डरना नहीं चाहिए, हमें अपना पालन करना चाहिए, जैसे हाथ धोना चाहिए, सैनिटाइज़र का ये करना चाहिए उपयोग और सोशल डिस्टेंसिंग रखना चाहिए। डर की कोई बात नहीं है, उसे corona को भगाना है।
कल तक corona के संदिग्ध मरीजों को यवतमाल भेजा जा रहा था और वहां विभिन्न टेस्ट से गुजरकर रिपोर्ट का बेसब्री से इंतजार भी करना पड़ रहा था। अब इस पेचीदा स्थिति से छुटकारा मिलने की वजह से लोग राहत महसूस कर रहे हैं। वहीं अपनी वर्तमान समस्याओं से निजात दिलाने की मांग भी की जा रही है।
दिग्रस में जो रैपिड एक्शन टेस्ट शुरू हुए, ये प्रशासन का हम इसका स्वागत करते हैं और प्रशासन का तहे दिल से धन्यवाद करते हैं कि इन्होंने जो रैपिड एक्शन टेस्ट शुरू की है और इसकी वजह से हमारे यहाँ पे जो भी पेशेंट निकल रहे हैं उनका तत्काल में यानी कि दस तीन घंटे में रिजल्ट पता चल जा रहा है, जिसकी वजह से निगेटिव और पॉजिटिव तब का तब पता चल जा रहा है और निगेटिव जो केसेस है उन्हें वहाँ से रिलीज़ कर दिया जा रहा है और जो पॉजिटिव है उनका ट्रीटमेंट किया जा रहा है। और उसी के साथ में मैं ये कहना चाहूँगा प्रशासन से कि दिग्रस एरिया में जहाँ पे कंटेनमेंट जोन है, जहाँ पे सील किया गया है और जहाँ चौदह दिन से ज़्यादा हो गए हैं, वहाँ से अब रिलीज़ उन लोगों को रिलीज़ कर देना चाहिए। जहाँ पेशेंट नहीं बढ़ रहे उन लोगों को रिलीज़ कर देना चाहिए और जहाँ पर पेशेंट निकल रहे हैं वहाँ पर जो सील एरिया है वहाँ पर प्रशासन ने कुछ सुविधा का।
कुल मिलाकर जिला प्रशासन पूरी सतर्कता बरत रहा है, फिर भी जनता के सहयोग के बिना corona को हराना मुमकिन नहीं है। ऐसे में corona प्रादुर्भाव को रोकने के लिए जरूरी है कि जनता भी स्थानीय प्रशासन को अपना पूरा सहयोग दे, ताकि आने वाले दिनों में corona संकट पे मात की जा सके। दिग्रस से INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।